नमस्कार सभी साथियों को, मैं bobby kataria. मैं आपसे कुछ अपील भी करने आया हूँ और आपसे मदद भी मांगने के लिए आया हूँ। काफ़ी समय से मेरी भी तबीयत ख़राब चल रही थी, जॉइंट्स पेन वगैरह, तो इसलिए बिस्तर पर ही था काफ़ी दिनों से। एक हफ़्ता हो गया था, लोअर बैक पेन काफ़ी बना हुआ था। ज़्यादा देर थेरेपी वाले भाई ने बोला है, डॉक्टर ने बोला है कि ज़्यादा देर ना तो बैठ सकता है ना खड़ा हो सकता है। तो उसी के माध्यम से भाई ये पिछला हफ्ता आप लोगों ने कमेंट्स में लिखा होगा राबिया सैफी को इंसाफ दिलाओ, तो बिल्कुल भाई देखो अब थोड़ा सा आराम हुआ है मुझे, तो मैं बिल्कुल उस बहन के लिए खड़ा हूँ और आप लोगों से उम्मीद करता हूँ। मुझे इस केस के बारे में इतनी नॉलेज नहीं थी, जस्ट अभी काफ़ी कुछ पढ़ा उसके बारे में, बहुत बेहद दिल दुखी हुआ यार। और मैंने सुना है कि संगम विहार में उनके घर मिनिस्टर वगैरह हर चीज़ पहुंची है और फिर भी उनको इंसाफ नहीं मिला, ऐसा कहा जा रहा है। कमेंट बॉक्स में पढ़ा है मैंने। अब मुझे ये नहीं पता न्यूज़ में क्या बोल रहे हैं, क्या लिख रहे हैं। गिरफ्तारी भी हो चुकी है लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा। फिर भी आप लोग मुझे ये लिख रहे हो कि इंसाफ दिलाओ। अब मुझे सारी बातों का नहीं पता है, अब कैसे किस चीज़ का इंसाफ दिलाना है, क्योंकि उनके शायद हस्बैंड थे ना, हस
नहीं, कोई सबूत नहीं मिला अब तक कि शादी
कोई सबूत नहीं मिला अभी तक कि किस चीज़ का
क्योंकि शादी हुई है कि नहीं हुई उनकी।
शादी हुई है नहीं हुई है। भाई सारी खबरों का हमें नहीं पता है।
निजामुद्दीन में बोला है।
अगर आप में से कुछ साथी अगर जानते हैं, बात करना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप मेरी टीम को भी कॉल कर सकते हैं। मेरी टीम के नंबर ऊपर दिए गए हैं, आप देख लीजिएगा। अगर हमारे से कोई कांटेक्ट करता है संगम विहार इलाके का, जिसको सारी नॉलेज है बातों की इस केस के बारे में, तो मैं बिल्कुल बेहद आठ तारीख को मैं उठ करके आऊँगा, उस बहन के लिए ज़रूर आऊँगा। और चाहे वकील करवाना पड़े, चाहे कोई भी खर्चा हो, तो भाई लोगों से अपील करेंगे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए जो संगम विहार इलाके के रहने वाले साथी हैं, जिनको नॉलेज है, तो भाई बिल्कुल आप मेरी टीम वालों को एक बारी फ़ोन कर दीजिए। और हमें भी थोड़ा बहुत सपोर्ट चाहिए होगा आप लोगों का, जब भी हम कुछ कर पाएंगे। अदरवाइज़ देखो भाई घर बांट के फूं फां करनी तो आसान ही होती है, आप लोगों को पता ही है। मैंने कई कमेंट पढ़े भी और उनको जवाब भी दिया कि भाई उनकी फैमिली को मेरे पास भेजो, तो इस हालत में मैं जानता हूँ उनकी फैमिली नहीं होगी, मैं जानता हूँ इस बात को। लेकिन भाई मेरी भी हालत ऐसी नहीं है कि मैं दस मिनट से ज़्यादा खड़ा भी हो पाऊँ। लोअर बैक पेन इतना बना हुआ है, सब कुछ छोड़ छाड़ के डॉक्टर ने बेड बेड रेस्ट बता रखा है कि थोड़ा देर चलना है, थोड़ी देर में ही बेड पे बैठना है, लेटना है, बैठना है, लेटना है, बैठना है, बस यही हुआ पड़ा है। भाई आठ तारीख को लिख रहे हैं कितने बजे?
भाई ये तो मैं अभी नहीं बता सकता क्योंकि मुझे आप लोगों के कॉन्टैक्ट चाहिए होंगे जो सिर्फ संगम विहार के हैं। संगम विहार के साथियों को प्लीज़ एक बार टैग कर देना अपने यार दोस्तों को जो संगम विहार के हैं। मुझे उनसे बात करनी होगी, उनको फ़ोन मिलाएंगे, हमारी टीम वाले भी फ़ोन मिला देंगे, या हमारी टीम को आप लोग कॉल कर सकते हो और बता सकते हो। देखो जहाँ तक खबर मिली है कि गिरफ्तारी तो हुई है, अब गिरफ्तारी के बाद भी मुझे लोग कमेंट बॉक्स में ये कर रहे हैं इंसाफ दिलाओ इंसाफ दिलाओ, तो सारी खबर का मुझे नहीं पता है। मैं बस इतना कह देता हूँ, मैं हर जाति विशेष, हर जाति के साथ खड़ा हूँ, हमेशा खड़ा रहूँगा। इसमें कोई जातिवाद भी ना फैलाओ प्लीज़ कृपया करके कि भाई तू ऐसा है वैसा है तू करता है, यार मैं क्या बोलूँ, अब समझ में बात नहीं आती। कुछ दो चार असामाजिक तत्व हो जाते हैं ना, तो कहीं ना कहीं वो जातिवाद फैलाते हैं बस, और कोई वजह नहीं है। भाई तुम्हारा सदैव साथ है और हमेशा सदैव साथ खड़ा रहेगा। तो उम्मीद करूँगा <clears throat> साथियों से कि प्लीज़ मेरी टीम से एक बारी कांटेक्ट करें, उनके परिवार से एक बारी कांटेक्ट करवाएं। देखो भाई आगे आ तो जाते हैं हम लोग भी, ठीक है, आगे सारी कार्रवाई होने के बाद आखिरी में क्या होता है, कॉम्प्रोमाइज़। जब कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है ना, मैंने बहुत सारे केसेस ऐसे देखे हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ होते ही हमारे ऊपर लठ आ जाता है। उस केस का क्या रहा, उस केस का क्या रहा, उस केस का क्या रहा, दुनिया नहीं जानती। अब दुनिया को हर एक चीज़ पे आ, सारी की सारी जो कहते हैं ना, पूरी टिप्पणी करके बताओ भाई, लड़की बदल जाती है आज की डेट में। क्या करें, सारे केस को ले जाएंगे बिल्कुल पार तक, और उसके बाद आखिरी में आकर कॉम्प्रोमाइज लेटर पर साइन हो जाते हैं और हमारे जैसे लोग बेवकूफ़ बन जाते हैं। बहुत जगह ऐसा हुआ है भाई मेरे साथ, कुछ केसेस भी मैंने अपने ऊपर ठुकवा लिए बेमतलब के। तो भाई मैं आप लोगों से निवेदन यही करूंगा, संगम विहार के जो साथी हैं प्लीज़ एक बारी मेरी टीम से कांटेक्ट करें। उनके परिवार वालों का अगर मेरे से कांटेक्ट हो जाता है, देखो मेरे उनके परिवार वालों से एक बारी मेरी बातचीत होनी जरूरी है, मैं किसी और की बातें नहीं सुनूंगा। अगर कोई राबिया सैफी के घर के इर्द गिर्द रहता है और उनके माँ बाप से हमारी बात करवा सकता है तो प्लीज़ कृपया करके एक बारी हमारी बात करवाइए, जब भी हम आठ तारीख को आ पाएंगे। अगर उनके परिवार वालों से बात हो जाती है आठ तारीख, आ, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर उनके परिवार वालों से मेरी बात हो जाती है, देखो हम फ़ोन पे तो बात कर सकते हैं, तभी मैं आठ तारीख को आ पाऊँगा, अदरवाइज़ मैं ऐसे नहीं आऊँगा। कोई भी कुछ भी कहे मैं इस तरीके से आवाज़ नहीं उठा सकता जबकि माँ बाप उसके ना बोले। नहीं तो वहाँ पे ये भी बात हो सकती है, भाई तेरे को बुलाया किसने था, मेरे को पता है ना विरोधी लोग कई ऐसे भी होते हैं भाई कि तुझे बुलाया किसने था, तू क्यों आया भाई यहाँ पर, हमें नहीं चाहिए इंसाफ, हमें मिल गया इंसाफ। बहुत सी जगह ऐसी भी होती है। तो इसलिए कहा है अगर कोई बात हो जाती है मेरी उनकी फैमिली से, उनके माँ से या उनके बाप से, अगर उनके भाई से, कोई उनके परिवार में से माँ बाप तो ज़रूर चाहिए। एक बारी एक मिनट के लिए मुझे कॉल करनी है, अगर कोई भाई करवा सकता है तो बिल्कुल आप करवाइएगा, तभी मैं आठ तारीख को आ पाऊँगा। और वकील वगैरह का इंतजाम वगैरह सब कुछ होगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसा भी जिस तरीके से भी हुआ है, गलत हुआ है, तो हम न्यायालय पहुंचकर अपनी बहन को इंसाफ दिलाएंगे। जय हिंद साथियों।
चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।